हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class 12 subject accountancy chapter death of a partner from the book of t s grewal के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 13, 14 एंड 15 कराने जा रहा हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास बुक t s grewal की class 12 की पार्टनरशिप फर्म की बुक वॉल्यूम 1, जिसका एडिशन 2021 है मेरे पास, और इसका ये रहा 13, 14 एंड 15 क्वेश्चन। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखो 13 क्वेश्चन है राधा, टीना एंड रीटा वाला। उसके बाद 14 क्वेश्चन है मनोज, राकेश एंड हरीश, और उसके बाद 15 है एक्स वाई जेड वाला। तो चलो एक एक करके क्वेश्चन करते हैं। मैं आपको पहले 13 क्वेश्चन कराता हूँ और आराम से हम समझते जाते हैं कि ये क्वेश्चन में क्या करना है हमें। सबसे पहले वो कह रहा है कि तीन पार्टनर है, राधा, पहले उनके नाम लिख लेते हैं, राधा, टीना और कौन है बेटे, रीता। ठीक है, उनकी रेशो क्या है, इक्वल है। ओके, तो ये क्या बन गई हमारे लिए, ओल्ड रेशो बन गई। रीता डाइड, रीता डाइड हो गई किस दिन, 31 जुलाई को। रीता डाइड होगी 31 जुलाई को 2021 को। Radha and Rita decided to continue the business. ठीक है, शेयर ऑफ प्रॉफिट और loss of the deceased partner from the beginning of the year to the date of death was to be determined on the last year's profit which was 4.5 lakh. तो इसका मतलब एक अप्रैल से लेके एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च, अ, 31 जुलाई तक जितना प्रॉफिट का पीरियड बनता है वो बनता है 4 मंथ्स का। 1 अप्रैल से 31 जुलाई तक का जो पीरियड बनता है वो कितना बनता है, 4 मंथ्स का। तो इसका मतलब लास्ट ईयर के प्रॉफिट को हमने प्रोपोर्शनेटली 4 महीने में बांट देना है। ठीक है जी, ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए इसको हम बांटते हैं 4 मंथ्स में। तो हमें क्या कैलकुलेट करना है, Rita's profit, Rita share of profit, share of profit, इसका क्या फॉर्मूला आएगा, last year's profit into number of months upon 12 into share of Rita. ये फॉर्मूला लगा के हम सॉल्व कर लेंगे। तो लास्ट ईयर का जो प्रॉफिट है वो है 4.5 लाख का इंटू चार बाय बारह इंटू एक बाय तीन। तो इसको 3 से कर लो और ये तीन तीन नौ, नौ को 45 से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा 50,000। तो ये आ गया 50,000। ठीक है जी, तो इसका मतलब रीता को कितने पैसे मिलने हैं, 50,000। और ये एंट्री हमें किस में करनी है, ये एंट्री हमें करनी है P and L suspense account में। एक ही जर्नल एंट्री बोला ना, तो हम उसका फॉर्मेट बना लेते हैं। ठीक है जी, तो चलिए हम उसका फॉर्मेट बना लेते हैं।
ओके, तो चलिए ये इसकी एक ही जर्नल एंट्री करनी है और ये जर्नल एंट्री है डेट की, और ये जर्नल एंट्री उसको आ जाएगी 31 जुलाई 2021 को। 31 जुलाई को उसको पैसे देने हैं। ये आ जाएगा P and L suspense account debited to, ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स, ये आ जाएगा लेजर फोलियो, ये डेबिट, ये रुपीज़, ये क्रेडिट, ये रुपीज़, ठीक है जी। टू आ जाएगा Rita's capital, Rita's capital account, ये कितना आ जाएगा पचास हज़ार, पचास हज़ार आ गया। <coughs> Being share of profit given to Rita, ठीक है जी। चलिए ठीक है, ओके बेटा। चलो ये क्वेश्चन तो हो गया हमारा, एक ही एंट्री करनी थी। चलो अब हम करते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन। फोर्टीन्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, फोर्टीन क्वेश्चन में देखो कितने पार्टनर हैं, तीन पार्टनर हैं। पहला है मनोज, दूसरा कौन है राकेश, और तीसरा कौन है हर्ष, और उनकी रेशो है two is to two is to one. Manoj died, Manoj died on 30 जून 2021, तो इसका मतलब 1 अप्रैल से लेके 30 जून तक, तो हम पहले कैलकुलेट कर लेते हैं, 30 जून तक है ना, 30 जून तक बने 3 मंथ्स। चलो ये तो हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है जी। उसके बाद वो क्या कह रहा है, Rakesh and Harsh will continue the business, share of profit and loss of the deceased partner from the beginning of the year up to date of death was to be determined on the basis of the last year's profit. और लास्ट ईयर का प्रॉफिट के बेसिस पे बांटना है, वो तो पिछले सवाल में भी ऐसा था, लेकिन पिछले साल लॉस था, तो इस वक्त हम उसका फिर कैसे निकालेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो ये आ जाएगा, अ, मनोज शेयर ऑफ लॉस, इस केस में शेयर ऑफ लॉस निकलेगा ना उसका, तो ये आएगा last year's loss into number of months upon 12 into share of profit. तो लास्ट ईयर का लॉस कितना बेटे, वो है हमारे पास यहाँ पे, अ, 2 लाख का, 2 लाख का और इंटू तीन बाय बारह, ठीक है जी, तीन बाय बारह और इंटू, अ, मनोज का शेयर कितना, दो बाय पाँच, दो बाय पाँच आ जाएगा, ठीक है जी। ये कट गया 4, ये आ गया 2 लाख इंटू दो बाय बीस, तो ये 0 से कट गया, एक, एक से कट गया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो ये आ गया 20,000। तो लॉस कितना हो गया उसका, 20,000 रुपये का लॉस आ गया। तो अब अपने इसकी जर्नल एंट्री पास करने को बोला है, ठीक है जी, तो हम जर्नल एंट्री पास कर देते हैं उसकी।
ठीक है जी, तो ये आ जाएगा जर्नल, ये आ जाएगा डेट, ये आ जाएगा particulars, ledger folio, debit rupees, credit rupees. ठीक है जी, तो यहाँ पे अब लॉस है तो उसके कैपिटल अकाउंट को हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो मनोज, मनोज मैं दोबारा लिख देता हूँ, Manoj capital account debited to P and L suspense account. ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, बीस हज़ार का लॉस, इसको हमने ट्रांसफर कर देना है। तो being share of loss transferred to Manoj. ठीक है जी, तो ये आ जाएगा हमारे पास 2021 30 जून को। ओके जी, ये बीस हज़ार का लॉस हमने ट्रांसफर कर दिया। ठीक है बच्चे, तो चलिए हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 15। इस क्वेश्चन में अगर आप लास्ट में देखो तो दो पार्ट्स हैं उसके। फिफ्टींथ क्वेश्चन का, फिफ्टींथ क्वेश्चन का मैं पहला पार्ट वो क्या कह रहा है, आ, profit sharing ratio remain partners remaining partner की चेंज नहीं हो रही। तो मैं पहले केस वन करता हूँ जिसमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज नहीं हो रही। तो एक्स, वाई और जेड दो पार्टनर्स हैं, ठीक है जी, और उनकी रेशो क्या गिवन है, हमें नहीं गिवन है। ठीक है जी, हमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशो नहीं गिवन है, one is to one is to one ले लेते हैं। और उसमें जेड डाइड हो गया, जेड डाइड हुआ कितनी डेट को, ऑन थर्टी फर्स्ट मई। तो इसका मतलब दो मंथ्स का पीरियड आ गया ना उसका। अगर वो इकतीस मार्च को है तो हाँ, लास्ट में देखिए क्वेश्चन में गिवन भी है इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस तक का प्रॉफिट लेना ना, तो दो मंथ का ही हुआ फिर ये, क्योंकि इकतीस मार्च तक प्रॉफिट है तो साल उसका एक अप्रैल को शुरू होता है। तो उसके बाद है share of profit for the closure of the last accounting year till the date of death was to be calculated on the basis of the average of three completed years. तो पहले हमें क्या कैलकुलेट करना है, एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेते हैं। एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट करना है पिछले लास्ट तीन इयर्स का, <clears throat> तो वो आ जाएगा हमारे पास अठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार प्लस सत्रह हज़ार डिवाइडेड बाय तीन। तो इसको हम ऐड कर लेते हैं, अठारह जमा उन्नीस जमा सत्रह, ये आ गया fifty four thousand. Fifty four thousand divided by तीन, डिवाइडेड बाय तीन करके ये आ जाएगा अठारह हज़ार। तो एवरेज प्रॉफिट कितना आ गया, अठारह हज़ार। तो अभी उसका शेयर कैसे निकालेंगे वो बताता हूँ मैं आपको। तो अब डेथ किसकी है, Z, Z's share of profit, Z's share of profit हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, Average profit into number of months, ये फॉर्मूला लिखना ज़रूरी है बेटे, ठीक है, upon twelve into share of Z, otherwise पता ही नहीं चलता ना फिर क्या करना क्या है। अठारह हज़ार इंटू दो बटे बारह इंटू उसका शेयर है एक बटे तीन, तो इसको छः से कर दो, छः तीन अठारह, तो अठारह तो ये अठारह से कट जाएगा तो एक हज़ार रुपये आ जाएगा। कितना प्रॉफिट आ जाएगा, एक हज़ार से, छः तीन अठारह बन जाएगा ना, अठारह अठारह से कट गया तो एक हज़ार आ गया बाकी। तो अब हमें इसकी क्या करनी है, वो pass the necessary journal entry, ठीक है, नेसेसरी जर्नल एंट्री भी कर देते हैं हम जी, ये लीजिए जर्नल, ये आएगा date, particulars, ledger folio, debit credit rupees, ठीक है जी। तो ये दो हज़ार कब का है वो, दो हज़ार इक्कीस को, बीस को डेथ हुई है, इकतीस मई को, ठीक है जी। और ये उसको हमने करना है P and L suspense account debited to Z's capital, तो ये कितने का है, हज़ार रुपये का, ये कितने का है, हज़ार रुपये का, being share of profit transferred to, transfer to, हाँ जी, किसको जाना है, जेड कैपिटल, ठीक है, on the date of death या ड्यू टू डेथ, ठीक है जी, ये एंट्री आ जाएगी। ओके जी, हाँ, अब हम इसका करेंगे बी पार्ट। बी पार्ट में भी हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस एक उसका क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। फिफ्टीन क्वेश्चन का बी पार्ट, यहाँ भी देखो स्टूडेंट्स एवरेज प्रॉफिट तो उतना ही रहेगा, कितना है हमारे पास अठारह हज़ार, और जो है जेड शेयर ऑफ प्रॉफिट है वो भी हमने जो पिछले क्वेश्चन मतलब पार्ट में निकाला वो सेम ही रहेगा, हज़ार ही आएगा। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि profit sharing ratio of the remaining partners change हो गई है और वो <coughs> न्यू रेशो कितनी आई है, थ्री टू टू। तो इस केस में हमें ऐसे पहले गेनिंग रेशो में बांटना है, one is to one is to one, ये है आपकी ओल्ड रेशो, और जेड की डेथ के बाद, जेड की डेथ के बाद एक्स और वाई की जो न्यू रेशो बनी है थ्री इज टू टू। तो अब इसमें गेनिंग रेशो निकालेंगे, गेनिंग रेशो कैसे निकलेगी, न्यू माइनस ओल्ड करके। तो न्यू कितना है इसका बेटे, एक्स का पहले निकालेंगे तीन बाई पाँच माइनस एक बाई तीन, तो ये आ गया पंद्रह, पंद्रह में से ये तीन, तीन तीन नौ माइनस पाँच, ये चार बाई पंद्रह, और वाई का आएगा दो बाई पाँच माइनस एक बाई तीन, ठीक है जी। तो ये पंद्रह तीन दूनी छः माइनस पाँच एक बाई पंद्रह, तो और गेनिंग रेशो जो आ गई है, गेनिंग रेशो आई है जो एक्स और वाई की फोर इज टू वन आई है। तो अब हमने जो एंट्री करनी है इसमें करनी है, तो pass the necessary journal entry gaining ratio में उसको देना है। जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो जाती है तब हम पी एंड एल सस्पेंस की जगह इन पार्टनर्स को डेबिट कर देते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे जर्नल, ये आएगा डेट, ये आएगा particulars, ledger folio, debit rupees, credit rupees, तो ये आ जाएगा दो हज़ार, अगेन बीस को इकतीस मई को एंट्री आ जाएगी। X is capital account debited, Y's capital account debited to Z's capital account. तो अब यहाँ पे कैलकुलेट करना है, एक्स का अमाउंट आएगा एक हज़ार का चार बटे पाँच और वाई का आएगा एक हज़ार का एक बटे पाँच। तो ये पाँच से कट के हज़ार है ना, तो दो आ गया तो दो सौ आ गया, ये दो चौका आठ सौ, ठीक है, तो ये आठ सौ और दो सौ आ जाएगा, ठीक है। ये एट हंड्रेड इसको मिल जाएगा और इसको दो हंड्रेड, टू हंड्रेड मिल जाएगा, ये वन थाउजेंड आ गया। So being share of profit transferred to Z in gaining ratio, gaining ratio by X and Y, ठीक है बेटे, ये सारा कुछ आपको करना है। ओके जी, बस यही क्वेश्चन था सारा। तो इसी के साथ ये तीनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं और ये वीडियो भी मैं यहीं कंक्लूड करता हूँ। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी क्वेश्चंस देखते रहना यहाँ से। ओके जी, डन।